नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं शुभम आ चुका हूं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में कि इंडिया में टॉप फाइव बाइक्स कौन सी हैं जो मोस्ट अफोर्डेबल हैं, जिसको परचेज करना आसान है, जिनके प्राइस कम है, बेहतर फीचर्स देती हैं, माइलेज अच्छा देती हैं, लो मेंटेनेंस है। वो मैं यहाँ पर वीडियो लेकर आ चुका हूं और बताने वाला हूं कि टॉप फाइव बाइक्स कौन सी हैं 2021 में। जी हाँ दोस्तों, तो बने रहिए वीडियो के साथ। चैनल पर पहली बार चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और आप हमारी वेबसाइट पर visit कर सकते हैं लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स के लिए। motorbuddy dot co dot in हमारी वेबसाइट का एड्रेस है। तो आइए दोस्तों ये वीडियो देखते हैं। तो दोस्तों ये जो मैंने लिस्ट तैयार की है इसमें टोटल फाइव बाइक्स हैं और ज़्यादा लंबी लिस्ट नहीं बनाई है क्योंकि फाइव बाइक्स हैं जिसमें आपको थोड़ा सेलेक्ट करने में आसानी रहेगी, इसलिए मैंने यहाँ पर बहुत कम बाइक सेलेक्ट की हैं। तो मेरी लिस्ट में जो सबसे पहला नाम आता है वो है दोस्तों बजाज सी टी हंड्रेड का। जी हाँ दोस्तों, Bajaj C T hundred commuter segment की बाइक में अच्छा खासा माना जाना नाम है और रूरल में काफ़ी ज़्यादा पसंद की जाती है। और ये भी हम कह सकते हैं कि most affordable bike आ जाती है, यानी इंडिया में जो भी पेट्रोल में बाइक्स अभी आती हैं उनमें सबसे सस्ती बाइक आ जाती है। यानी उसको परचेज कर पाना एक मिडिल क्लास के लिए भी या जिनके पास बहुत कम पैसे हैं लेकिन बाइक लेना चाहते हैं वो परचेज कर सकते हैं। और कई लोगों की ये इंडिया में पहली बाइक भी रही है। जी हाँ दोस्तों, और इसको रूरल में काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो यहाँ बजाज का सी टी हंड्रेड अगर मैं एक्स शोरूम प्राइस की बात करूँ तो forty eight thousand one hundred seven rupees ex showroom price आ जाता है। और यहाँ पर इंजन दिया गया है वन हंड्रेड टू सीसी का, जो कि पावर जनरेट करता है सेवन पॉइंट नाइन पी एस की, और टॉर्क मिल जाता है eight point three four N M का। तो यहाँ पर ठीक ठाक पावर भी जनरेट करता है, वन हंड्रेड टू सीसी का इंजन दिया गया है। फाइव कलर को ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर कंपनी कॉम्बाइंड ब्रेकिंग सिस्टम देती है। इसके साथ में अगर मैं सेल फिगर की बात करूं तो इंडिया में अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड से लेकर फिफ्टी थाउजेंड के बीच में बजाज के सी टी हंड्रेड की सेल होती है। और ये जो मैं प्राइस बता रहा हूँ ये नॉन सेल वेरिएंट का बता रहा हूँ। अगर ऑन रोड की बात करूँ तो लगभग पंद्रह हजार रुपये इसमें और ऐड हो जाएगा, जो भी पेपर वर्क वगैरह होता है, आरटीओ इंश्योरेंस एसेसरीज वगैरह का, तो यहाँ पर आ जाता है। तो ये इंडिया की most affordable bike हो जाती है। वहीं अगर मैं माइलेज की बात करूं तो अराउंड कंपनी 89 के आसपास माइलेज क्लेम करती है और ये हम मान सकते हैं कि अराउंड ये 70 टू 75 के एम पी एल का माइलेज आराम से दे देगी। साथ में अगर मैं इसकी बात करूं जिसमें जो पार्ट्स यूज होते हैं या काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल हो जाती है, रूरल में ख़राब रास्तों पे लोग काफ़ी ज़्यादा इसको चलाते हैं, लेकिन एक लॉन्ग लास्टिंग बाइक हो जाती है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस ये देती है और इंजन भी काफ़ी दमदार यहाँ पर मिल जाता है। तो रूरल में खासतौर पे इसको काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। सिटी में भी लोग परचेस करते हैं, लेकिन इसकी मार्केट रूरल में काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाती है। वहीं दोस्तों सेकंड पोजीशन पे मेरी लिस्ट में आ जाती है टीवीएस का स्पोर्ट। टीवीएस के स्पोर्ट थोड़ा सा बजाज सी टी हंड्रेड से देखने में अट्रैक्टिव नजर आता है। हेलोजन बल्ब मिल जाता है, फ्रंट पर 130 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती है, वहीं रियर पर 110 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। सिंक्रोनाइज्ड ब्रेकिंग सिस्टम यहाँ पर टीवीएस मोटर कंपनी देती है और बी एस फोर से बी एस सिक्स में कंपनी ने अपडेट किया है, फ्यूल इंजेक्शन दिया गया है।
और क्या है कि यहाँ पर जो इंजन दिया गया है टीवीएस स्पोर्ट में वो है 109.7 सीसी का, 8.29 पीएस की यहाँ पर पावर मिल जाती है और टॉर्क मिल जाता है 8.7 एनएम का। तो यहाँ पर फ्यूल इंजेक्शन आ जाता है। सबसे अच्छी चीज़ है कि ये बाइक ज़बरदस्त माइलेज देती है और कंपनी यहाँ पर माइलेज का बाप भी बुलाती है। और मैंने भी माइलेज टेस्ट किया था, अराउंड 85 या 86 के आसपास माइलेज आया था। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। तो स्पोर्ट माइलेज के लिए जाना जाता है। और मैं अगर इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करूं तो इसका एक्स शोरूम प्राइस आ जाता है forty eight thousand eight hundred forty rupees. अगर ऑन रोड की बात करूं तो अराउंड 59,000 से 60,000 के आसपास नॉन सेल्फ वेरिएंट का इसका ऑन रोड प्राइस आ जाता है। तो यहाँ पर ये भी अफोर्डेबल बाइक हो जाती है। सेवन कलर का ऑप्शन मिल जाता है, वाइड रेंज मिल जाती है कलर्स की। और अगर सब वेरिएंट आप लेने जाते हैं तो अराउंड इसका एक्स शोरूम प्राइस आ जाता है fifty seven thousand nine hundred fifty rupees, जो कि सेल्फ वेरिएंट का है। तो यानी अगर आप ऑन रोड की बात करूँ मैं तो लगभग 70,000 से लेकर 72,000 के बीच में इसका ऑन रोड प्राइस आ जाता है। ये भी most affordable bike की लिस्ट में आ जाती है। और यहाँ पर इसका माइलेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर निकल के सामने आता है और लो मेंटेनेंस बाइक आ जाती है। में थर्ड पोजीशन पे आ जाता है हीरो का H F deluxe. H F deluxe की एक ज़बरदस्त इंडिया में मार्केट है, लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं इसको भी रूरल में। और इंडिया में अराउंड 1 लाख से लेकर 2 lakh unit per month sale होता है, एक बहुत बड़ा नंबर है। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि जब नंबर बढ़ जाते हैं तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं कॉस्ट जो है वो कम हो जाती है, लेकिन यहाँ पर हीरो फायदा उठाता है उसका। और इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस आ जाता है नॉन सेल्फ वेरिएंट का fifty one thousand seven hundred, seven hundred rupees. तो यहाँ पर आप देखेंगे स्पोर्ट के मुकाबले लगभग 2 से 3 हज़ार रुपये महंगी है और सी टी हंड्रेड के मुकाबले लगभग चार हज़ार रुपये महंगी है। अगर मैं इंजन की बात करूँ तो यहाँ पर इंजन दिया गया है 97.2 सीसी का, यानी कंप्लीट 100 सीसी का नहीं आता है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। यहाँ पर ड्यूरा लाइफ इंजन दिया गया है, इसका इंजन काफ़ी बेहतर मिल जाता है। और ये है कि आप अगर इसका जो रीसेल वैल्यू है वो भी काफ़ी बेहतर मिलती है, पार्ट्स काफ़ी सस्ते हैं। तो यहाँ पर इसका इंजन दिया गया है 97.2 सीसी का, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.02 पीएस की और टॉर्क मिल जाता है 8.05 एनएम का। यहाँ पर भी कंपनी फ्यूल इंजेक्शन देती है, ये चीज़ काफ़ी बेहतर हो जाती है। आईबीएस यानी इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। वहीं फ्यूल टैंक दिया गया है 9.6 लीटर का। और कलर ऑप्शन की बात करूँ तो लगभग 5 कलर का ऑप्शन यहाँ पर एच एफ डीलक्स में मिल जाता है। और अगर मैं माइलेज की बात करूँ तो मैंने जो दो बाइक्स बताई हैं उसमें इसका माइलेज थोड़ा सा कम आता है, लेकिन क्या है कि यहाँ पर हीरो एक ब्रांड ऐसा है जो लोग हीरो की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और इंजन काफ़ी बेहतर मिलता है, क्योंकि इतनी जल्दी इसका इंजन खराब नहीं होता या इतनी जल्दी इंजन में प्रॉब्लम नहीं आती, इसलिए यहाँ पर ये मेरी लिस्ट में बाइक शामिल हो जाती है। दोस्तों वहीं अगर आप एच एफ डीलक्स के सेल्फ वेरिएंट पे जाते हो तो fifty nine thousand nine hundred rupees इसका एक्स शोरूम प्राइस आता है। और अगर ऑन रोड की बात करूँ तो अराउंड 72,000, 73,000 के आसपास ऑन रोड प्राइस आ जाएगा और एक्स शोरूम 59,900 रुपीज़ आ जाता है।
तो यहाँ पर क्या है कि अगर स्पोर्ट्स से आप कंपेयर करते हो तो लगभग दो हज़ार रुपये महँगी आ जाती है। और सी टी हंड्रेड में क्या है कि अभी सिर्फ नॉन सेल्फ वेरिएंट ही देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि ये तीन बाइक्स आ जाती हैं, लेकिन मेरी लिस्ट में H F Deluxe third position पे आती है। वही दोस्तों फोर्थ पोजीशन पे most affordable bike में आ जाती है बजाज की प्लेटिना हंड्रेड सीसी। या दोस्तों इसमें हंड्रेड सीसी और हंड्रेड टेन सीसी दोनों ही आती है, लेकिन मैं हंड्रेड सीसी यहाँ पर मेंशन नहीं कर, मेंशन नहीं कर रहा हूँ या मैं इसको लिस्ट में नहीं ले रहा हूँ, सिर्फ यहाँ पर हंड्रेड सीसी की बात करूंगा, क्योंकि अगर हंड्रेड टेन सीसी की कैटेगरी में जाऊंगा तो वो काफ़ी ज़्यादा महंगी बाइक हो जाएगी। वहाँ पर कंपनी एबीएस भी देती है, डिजिटल कंसोल पैनल भी देती है, वहाँ डिस्क भी देती है, तो उसको मैं वहाँ मेंशन नहीं करूँगा क्योंकि वहाँ थोड़े से प्राइस ज़्यादा हो जाते हैं, फिर वो थोड़ी सी कैटेगरी बदल जाती है। लेकिन मैं यहाँ पर बात करूँगा हंड्रेड सीसी की, जो कि यहाँ पर इसके प्राइस की मैं बात करूँ तो fifty four thousand two hundred forty rupees ex showroom price आ जाता है, सेल्फ वेरिएंट का एक्स शोरूम प्राइस आ जाता है। और अगर आप नॉन सेल्फ लेने जाते हैं तो fifty three thousand one hundred twenty rupees ex showroom price आ जाता है। तो देखा जाए यहाँ पर सेल्फ और नॉन सेल्फ में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बहुत कम गैप देखने को मिलता है। अमूमन क्या होता है जब सेल्फ और नॉन सेल्फ वेरिएंट में लगभग दस हज़ार रुपए का अंतर आता है, लेकिन यहाँ पर बहुत कम डिफरेंस देखने को मिलता है। हालांकि ये है कि जब मैंने बात किया तो ये भी पता चला कि जो सेल्फ वेरिएंट है उसमें कई सारे फीचर्स कंपनी ने कट कर दिए हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं प्राइस जो है वो कम हो गया है। तो यहाँ बजाज का प्लेटिना रूरल में काफ़ी अच्छा है और ख़ास तौर पे मैं आप बताना चाहूँगा कि ये जितनी भी बाइक्स मैंने बताई है सबसे कंफर्टेबल बाइक आ जाती है बजाज का प्लेटिना। जो जहाँ पर कंपनी ने सस्पेंशन यूज़ किया वो बहुत ही ज़बरदस्त मिलता है। मतलब अगर आप ख़राब रास्तों पर चलाते हैं और अगर आप कंपेयर भी करना चाहें तो दूसरी बाइक से आप कंपेयर कर सकते हैं, इसके सस्पेंशन बहुत ज़बरदस्त दिए गए हैं। और यहाँ पर कंपनी कंफर्टेक भी बुलाती है, कंफर्टेक की बैजिंग भी देती है, साथ में कंपनी काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन भी करती है कंफर्टेक के नाम से। तो यहाँ पर क्या है कि बजाज का प्लेटिना आ जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.9 पीएस की और टॉर्क मिल जाता है 8.3 एनएम का। इंजन दिया गया है 102 सीसी का, फोर कलर का ऑप्शन मिल जाता है, 11 लीटर का बड़ा सा यहाँ पर फ्यूल टैंक दिया गया है और रियर पर नाइट्रॉक्स सस्पेंशन मिल जाते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि काफ़ी बेहतर सस्पेंशन आ जाते हैं। वहीं अगर दोस्तों अगर मैं माइलेज की बात करूं तो इसका माइलेज अराउंड 70 के एम पी एल के आसपास आ जाता है, तो यहाँ पर भी अच्छा माइलेज देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों मेरी लिस्ट में फिफ्थ पोजीशन पे most affordable bike में आ जाता है हीरो का स्प्लेंडर। अब आप सोचेंगे हीरो का स्प्लेंडर मैं फिफ्थ पोजीशन पे क्यों लेके आया, नंबर वन की पोजीशन पे क्यों नहीं लेके आया? तो देखिए ऐसा है कि नो डाउट हीरो के स्प्लेंडर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी इंडिया में सेल होती है, अराउंड टू लाख से लेकर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास इंडिया में सेल होती है और हंड्रेड सीसी में सबसे ज़्यादा बाइक सेल होती है। हंड्रेड सीसी नहीं, इंडिया में जितनी भी टू व्हीलर आती है सबसे ज़्यादा सेल हीरो के स्प्लेंडर की होती है। लेकिन नंबर बहुत कुछ मैटर करते हैं, लेकिन सब कुछ मैटर नहीं करते हैं। यहाँ पर क्या है कि हीरो के स्प्लेंडर जो है वो मुझे थोड़ा सा उसका जो प्राइस है वो ज़्यादा लगता है कि कंपनी यहाँ पर अपनी जो रेपुटेशन उसका फ़ायदा उठाती है और इसके प्राइस थोड़े से ज़्यादा हाई रखे हुए हैं। अगर मैं एक्स शोरूम की बात करूँ नॉन सेल्फ वेरिएंट के तो sixty one thousand seven hundred eighty five rupees रुपीज़ इसका एक्स शोरूम प्राइस आ जाता है नॉन सेल्फ वेरिएंट का। और वही अगर आप सेल्फ वेरिएंट लेने जाते हैं sixty four thousand eighty five rupees आ जाता है। तो अब आप समझ सकते हैं कि एक नॉन सेल्फ वेरिएंट स्टार्ट हो रहा है forty seven thousand, forty eight thousand से, और एक कंपनी बाइक लेकर आ रही है जिसका एक शोरूम प्राइस है sixty one thousand seven hundred eighty five rupees. देखिए ऐसा है कि मुझे जो हीरो स्प्लेंडर के साथ में प्रॉब्लम नहीं, इसका इंजन सबसे बेहतर है क्योंकि, अ, जितना भी अभी तक कस्टमर है वो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई रहता है। लेकिन मेरे हिसाब से क्या है कि कंपनी को थोड़ा सा प्राइस को कम करना चाहिए। मेरे, मेरे हिसाब से इसके प्राइजेस थोड़े से ज़्यादा है और जितने फीचर्स मिलने चाहिए कंपनी वो यहाँ पर देती नहीं है। लेकिन फिर भी इसका इंजन काफ़ी बेहतर है। जो रीसेल वैल्यू है हीरो के स्प्लेंडर की वो सभी बाइक को पीछे कर देती है और सबसे आगे निकल जाती है। मतलब आप एक साल बाद सेल करें या दस साल बाद सेल करें, आपको एक, एक बेहतर रीसेल वैल्यू मिलती है। और जो भी सेकंड हैंड बायर होता है वो चाहे थर्ड पर्सन को बेचे उसको भी बेहतर पैसे मिलते हैं। इसलिए ये कहीं ना कहीं मेरी लिस्ट में आ जाती है। और यहाँ हीरो के स्प्लेंडर में इंजन दिया गया है 97.2 सीसी का, 8.02 पीएस की पावर मिल जाती है और 8.05 एनएम का यहाँ पर टॉर्क दिया गया है। फाइव कलर का ऑप्शन आ जाता है। कंपनी ने हाल ही में अभी 100 मिलियन एडिशन भी लॉन्च किया है। तो क्या है कि उसका प्राइस थोड़ा सा और ज़्यादा हो जाता है, अराउंड 67,000 के आसपास उसका एक्स शोरूम प्राइस आ जाता है। माइलेज की बात करूं तो कंपनी अराउंड 80 के एम पी एल के आसपास का माइलेज यहाँ पर क्लेम करती है। मेरे हिसाब से अराउंड 70 प्लस माइलेज ये आराम से दे देगी अगर आप अच्छी तरीके से इसको चलाते हैं और टाइम टू टाइम सर्विसेज कराते रहते हैं। तो दोस्तों ये कुछ लिस्ट थी top 5 affordable bike की जो कि मैंने लिस्ट तैयार की। ये मेरे अपने ओपिनियन है, मैंने जो एनालाइज किया है, जो मैंने स्टडी किया है, उस हिसाब से मैंने बनाया है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा या नहीं लगा, आप कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को कर सकते हैं लाइक और चैनल पर पहली बार चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। आप ऑटोमोबाइल से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी visit कर सकते हैं। motorbuddy dot co dot in हमारी वेबसाइट का एड्रेस है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।